वजन आखिर हमारे बढ़ते क्यों है और कैसे बढ़ते हैं? हमारे शरीर को काम करने के लिए ऊर्जा चाहिए और ऊर्जा आता है खान पान के माध्यम से, यानी कोई भी फूड्स का एक कैलोरीफिक वैल्यू होते हैं। जब वो फूड्स आप खाते हैं तो आपके शरीर में ऊर्जा जाती है, एनर्जी जाता है। दिन भर मान लो आप पाँच हज़ार कैलोरी लेते हैं। एक आम व्यक्ति को आम जीवन जीने के लिए अगर वो बहुत ज़्यादा शारीरिक कसरत नहीं करते हैं या किसी तरह का Physical Activity नहीं करते हैं तो दो से ढाई हज़ार कैलोरी की ज़रूरत पड़ेगी। वहीं अगर आप डबल ले लेते हैं या उससे ज़्यादा ले लेते हैं तो एक्सेस कैलोरी आपके शरीर में फैट के आकार में जमने लगेगा, क्योंकि हमारा शरीर बहुत चालाक होता है। उसे लगता है कल अगर खाना ना मिले तो वो क्या करेगा, तो उस फैट को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर कर खुद को जीवित रख सकता है। इसीलिए एक्सेस कैलोरी जब फैट के आकार में आपके शरीर में जमने लगेगा तो आपका वजन भी तेज़ी से बढ़ेगा। हम में से ज़्यादातर लोग वजन घटाने के लिए कितना कुछ करते हैं, सुबह शाम चक्कर लगाते हैं, डाइटिंग करते हैं, जिम जाते हैं, लेकिन अगर आप कैलोरी हिसाब से नहीं लेंगे तो आपका वजन कभी नहीं कम होगा। इसीलिए डाइटिंग में कुछ ऐसे फल को आप शामिल बिल्कुल ना करें जो आपका वजन बढ़ाने का काम करता है। तो आज का वीडियो में हम लोग सात ऐसे फल के बारे में बात करेंगे जो आपका वजन बढ़ाने के साथ-साथ आपका ब्लड शुगर लेवल को भी बढ़ा देता है।